दौरान की ये तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं इससे पहरे प्रधार मंतरी रोड शो में शामिल होते नज़र आया और रोड शो के दौरान वहाँ काफी संख्या में लोग उमड़े और प्रधार मंतरी का स्वागत वहां के लोगों ने किया और ये तस्विरे कालराम मंदिर की जहां फूजय अर्चनाकर प्रधान-मंतरी राइंदु मोदी आज नजर आए इस तोराण की ये तस्विरे अब को वता दे कि प्रधान-מंतरी राइंदु मोदी आज महराज़ित के दर्दर पर है जहां इस वड़ी नासिक में है और अपसे कुछी देर में प्रधान मंत्री 27 वर आश्ट्रिय युवा महुतसव का जो कारिक्रम है उसका उद्खाटन करते हुए नजर आएंगे तो मंदिर की ये तस्विरे जब प्रधान मंत्री नेंद्रमूदी वहां पर पहुंचे अब पूजा प्रात्ना वहां पर नोने की इस दोरान प्रधान मंत्री को एक भेट भी थी कई ये तस्विरे उस दरान की आपको दिखा रहे हैं और अपसे कुछी देर में आपको बता दे कि प्रधान मंत्री राश्ट्रिय युवा महुतसव का उद्खाटन करते हुए नजर आएंगे दरसल आपको बता दे कि आज स्वामी विवेक अनंद की जोहनती है और 27 वर आश्ट्रिय युवा महुतसव इस बार मनाया जा रहा है इसका उद्खाटन प्रधान मंत्री करते हुए नजर आएंगे और साथ ही आपको बता दे कि 12 से 16 जनवरी तक हर साल इस महुतसव को मनाया जाता है काफी संख्या में जो युवा है वो इस कारिक्रम में शामिल होते हुए नजर आएंगे तो यह तो नासिक का कारिक्रम है इसके अलावा अगर मुंबई की बात करें तो आज प्रधान मंत्री रेंडर मोधी का नासिक के बाद में मुंबई का भी दोरा रहेगा जहां पर अटल से तुका उद्खाटन करते हुए प्रधान मंत्री नजर आएंगे लेकिन जब प्रधान मंत्री आज नासिक पहुँचे तो उनका भव्य स्वागत वहां के लोगों ने किया उन पर पुश्प बर्साए, मोधी मोधी के नारे लगाए, जै श्री राम के नारे लगाए, भारत माता की जै के नारे लगाए और साथी प्रधान मंत्री ने हाथ हिला कर सभी का विवादन भी उस दोरान सुईकार किया, उसके बाद में काराराम मंदिर पहुचे प्रधान मंत्री जहां पर पूजा अर्चनाउन होने की और उस दोरान की तस्वीरे भी इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, महराश्ट्रों क नासिक की ये तस्वीरे हैं, अब आस अब इंतिजार किया जा रहा है प्रधान मंत्री का जब वो कारेक्रम में शामिल होने के लिए वहां पहुचेंगे, राश्ट्री युवा महोत्सव, इस बार आपको बता दे कि 27 वा राश्ट्री युवा महोत्सव मनाया जा रहा है, 12 जन्वरी से लेकर 16 जन्वरी तक का ये कारेक्रम रहेगा, और इस बार की जो थीम है वो है विक्सित भारत एट 2047, युवाओं के लिए युवाओं की द्वारा